सच बात यह है कि नरेंद्र मोदी के आने से उनके प्रधानमंत्री बनने से हिंदूओं का स्वाविमान जागा है और हिंदूओं का जो स्वाविमान जागा है ये कोई छोटी बात नहीं है हम तो सच बात ये हैं हमने सारुजिने करूप से कई बार ये बात कही है कि हम एंटी मोदी नहीं है बलकि मोदी के प्रसंसक है और इसलिए प्रसंसक है क्योंकि इतना हिम्मती और हिंदूओं के पक्षमें द्रटा के साथ खड़ा रहने वाला कौन सा दूसरा प्रदान मंत्री अभी तक आजाद भारत में हुआ है बताओ ना अच्छे अच्छे प्रदान मंत्री हो गए हम किसी की आलोशना नहीं कर रहे हैं उन सब की अपनी अपनी विशेस्ताएं थी लेकिन हिंदू भावना को समक्तन देने वाला हिंदू स्वाब इमान को हिंदू की आत्म बल को बढ़ाने माला ये तो पहला ही प्रदान मंत्री है ना और हम एक हिंदू होने के नाते इंटी कैसी बात करते हैं आप लोगों को तो केवल यही धुन है एक ही एजंडा आप लोगों ने बना लिया है मीडिया ने कि बस एंटी मोधी एंटी मोधी शिद्ध कर दो आप यह बताईए कि जब इन्ही प्रदान मंत्री के द्वारा इन्ही के ग्रह मंत्री के द्वारा धारा 370 समाप्त की गई क्या उसका सबगत हमने नहीं किया नागरिकता कानून लाया गया क्या उसके बारे में हम लोगोंने अच्छा नहीं कहा समान नागरिक समीता कि जब बात की जाती है तो अपनी जो हमारी धार्मिक शिंताएं हैं उनको व्यक्त करते हुए क्या हम उसका सबगत नहीं करते हैं प्रधान मंत्री जी ने सच्छता का अभियान देश में चलाया क्या हम लोगों ने उसमें कोई बाधा डाली क्या उसकी सार्जवनिक प्रसंसा नहीं की गई श्री राम जनम भूमी के निर्णे के आने के बाद किस तरह से लायन आर्डर को पूरे देश में मेंटन किया गया किसी प्रकार का कोई दंगा पसाद नहीं होने दिया गया इतने बड़े निर्णे के आने के बाद भी इसके बारे में हम लोगों ने सार्वनिक रूप से प्रसंसा नहीं की जो हिन्दू होने के नाते हिन्दू भावना को जब बल मिलता है तो स्वाभाविक रूप से प्रसंनता होती है और यह काम नरेंद्र Scientific कर रहे हैं